यहाँ पर मैंने सिर्फ 10 रुपे वाला पारलेजी बिस्कुट का पकेट लिया है इन सारे बिस्कुट को हम मिक्सर के बरतन में रफली तोड़कर डाल लेते हैं दो बड़े चममच चीनी यानकी शुगर डालेंगे यह देखिए इस तरह का हमें फाइन पाउड़ो चाहिए एक कप दूद है धान रखे हमें गरम दूद का इस्तमाल नहीं करना है आधा कप दूद की मलाई डालेंगे एक बड़ा चममच कोको पाउडर है वैनिला एसेंस है यह पूरी तरह से ओप्शनल है यह देखिए इसी तरह की कंसिस्टन्सी हमें चाहिए थोड़े से चोको चिप्स डाल देंगे यह भी ऑप्शनल है अब हम इसे मोल में डाल लेते है उपपर से भी थोड़ा सा चोको चिप्स डाल देंगे ऐसे तो यह आज किम चार घंटे में जम जाती है अब अगर आप इसे ओवरनेट रखोके तो ज़्यादा बेटर है टेस्ट में आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि यह पारले जी